वज़ीर सेहत सिंध इरशाद फरमा रही है कि रवा माह कोरोना वैक्सीन मुहैया कर दी जाएगी। सर ये सुन करके धिनताक हो गया मेरा तो, मतलब कुत्ते से काटे की वैक्सीन नहीं मिल रही, कोरोना की वैक्सीन दे रही है और वो भी सिंध हुकूमत। क्या गारंटी है उसके बाद कोई आ, अच्छा खासा आदमी भी जिए भुट्टो कह करके और शान से पागल नहीं हो जाएगा?
अभी आपने Pakistan के एक टीवी चैनल का जो क्लिप सुना, वह दरअसल कोरोना वैक्सीन के संदर्भ में बोला गया है, जिसमें यह बताने का प्रयास व्यंग्यात्मक लहजे में किया गया है कि जिस देश में कुत्ते के काटने की दवा उपलब्ध नहीं है, वो कोरोना की वैक्सीन कहाँ से ला पाएगा। आज के इस वीडियो ब्लॉग में कोरोना वैक्सीन को लेकर भारत में क्या स्थिति है, उसके बारे में हम जानने की कोशिश इस वीडियो ब्लॉग के अंतिम भाग में करेंगे। उसके पहले आइए सुनते हैं Pakistan Media की वह टिप्पणी जिसमें यह कहा जा रहा है कि Pakistan अकारण भारत से बराबरी करने की कोशिश करते रहता है, पर आर्थिक, वैज्ञानिक और शिक्षा के क्षेत्र में भी अगर Pakistan बराबरी करता तो Pakistan की यह हालत जो शायद आज है नहीं होती।
सिंध में तो वैक्सीन नहीं है कुत्तों से काटने की, तो उससे भी बच्चे मर रहे हैं, वो बिलावल को नज़र नहीं आते।
बिल्कुल ठीक।
थर में जो भूखे बच्चे हैं मरते हुए, वो उनको नज़र नहीं आते।
अगेन क्योंकि हम सारी चीज़ें India के साथ मैच करते हैं, मुकाबला डालते हैं, India ने ये किया तो हमने ये किया, वो कहते हैं Pakistan ने ये किया तो हमने किया, बहत्तर साल से मुकाबला चल रहा है, अब यहाँ मुकाबला नहीं हो रहा।
अब ये भी कर लेते हैं।
India ने क्या किया, मैंने उनकी उनकी हेल्थ मिनिस्ट्री के फिगर्स देख रहा था, जो ही उन्हें पता चला है कि इसकी इसकी वैक्सीन वगैरह है, पहले तो खुद भी उन्होंने लोकली तौर पर कोशिशें की हैं, कुछ दो चार ट्रायल कामयाब भी हुए उनके, या एशिया में दो मुल्क ही थे, या चाइनीज थे जो इस पर काम कर रहे थे या इंडियंस थे वो इस पर काम कर रहे थे।
हम्म।
उनकी pharmaceutical, उनकी जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है India की, वो ये बहुत आगे है उसमें। ये अगर Pakistan बहुत सारी वहाँ से इंपोर्ट करता है, वहाँ से ड्रग्स वगैरह जो है, वहाँ की हुकूमत ने हाथ नहीं खड़े किए कि भाई साहब हम थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज हैं, हमारे पास ना पैसे हैं, ना हमारे पास कोई, कोई अप्रोच है, ना हमारे पास कोई उसको एटी दर्जे की करने की क्या है।
They working on it. हम्म।
पूछा क्या उनसे सर कि एटी दर्जे की जो बात की जा रही है, वही सवाल जो कैबिनेट में जो लोगों को घुमा दिया गया अस्सी दर्जे पे तो हम नहीं कर सकते।
बिल्कुल। हम स्टोर नहीं कर सकते।
उन्होंने कहा जनाब हम लॉजिस्टिक में भी काम कर रहे हैं, ये लॉजिस्टिक ये होती हैं, हम लॉजिस्टिक में भी काम कर रहे हैं और इसको भी हम इंश्योर करेंगे कि हम इसको कैसे प्रिजर्व करके लोगों तक पहुंचाएं।
आपने खबरों में सुना ही होगा कि भारत में उत्पादित दो कोरोना की वैक्सीन कोविशील्ड और कोवैक्सीन के टीकाकरण का काम भारत में तेरह जनवरी से चरणबद्ध तरीके से शुरू होने जा रहा है। अभी इन दोनों वैक्सीन का ड्राई रन हाल में ही हुआ, जिसके परिणाम उम्मीद से भी अच्छे पाए गए हैं। आपको यह बताते चलें कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन में से कोवैक्सीन पूरी तरह से स्वदेशी यानी भारत में ही निर्मित वैक्सीन है, जिसको Bharat Biotech, Indian Council of Medical Research और National Institute of Virology Pune ने संयुक्त रूप से बनाया है। जबकि कोविशील्ड के निर्माण में अमेरिका की एक दवा company AstraZeneca, Oxford University UK और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India यानी तीन देशों के साझेदारी से बनाया गया है। इसके अलावा भी पांच और वैक्सीन का काम भारत में तेजी से आगे चल रहा है, जिसमें जाइडस कैडिला का वैक्सीन जाई कोवी डी और रसिया के सहयोग से बन रहा स्पुतनिक फाइव प्रमुख है, जिसे डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरी में उत्पादित किया जा रहा है। जहां तक विदेश में उत्पादित वैक्सीन का सवाल है, पीफाइजर तथा मॉडरेना दो प्रमुख वैक्सीन हैं, पर इन दोनों वैक्सीनों के साथ दो समस्याएं हैं। पहला, इनकी कीमत भारत में तैयार दोनों वैक्सीनों से काफ़ी ज़्यादा है, जिससे बहुत सारे देश अफोर्ड नहीं कर सकते। और दूसरे, इनके स्टोरेज को लेकर समस्या है, क्योंकि इनको सामान्य तापमान से बहुत कम तापमान पर स्टोर करना पड़ता है और बहुत सारे देशों में इस प्रकार की स्टोरेज की समस्या नहीं है। दूसरी तरफ भारत में जो वैक्सीन उत्पादित किए गए हैं उनको सामान्य रेफ्रिजरेटर में स्टोर किया जा सकता है। भारत के इस सफलता पर विश्व के अनेक लोगों ने, जिसमें अमेरिका के मशहूर उद्योगपति और माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स तथा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस एडहानम ने भी खुलकर तारीफ किया है तथा इन दोनों लोगों ने अपने ट्वीट्स को पीएम मोदी के ट्वीट से टैग भी किया है। यह समूचे भारतवासियों के लिए गौरव की बात है। आपको यह बताते चलें कि जहां तक वैक्सीन का सवाल है, केवल कोरोना की ही वैक्सीन नहीं, प्रत्येक प्रकार की वैक्सीन जिसे विश्व में ज़रूरत है उसका 70% इंडिया में ही तैयार किया जाता है। भारत में उत्पादित इन दोनों वैक्सीनों की मांग भी करीब 22 देशों से आ चुकी है और लगातार अन्य देशों से इन वैक्सीनों की मांग आ रही है। पहले चरण में भारत सरकार ने वितरण के काम के लिए मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और करनाल को रीजनल डिपो बनाया है। बाई एयर इन वैक्सीन्स को उत्पादन सेंटर से यहाँ पर लाया जाएगा और फिर यहाँ से बाई रोड विभिन्न राज्यों की राजधानियों में ले जाया जाएगा और फिर चरणबद्ध तरीके से टीकाकरण का काम शुरू होगा। पहले चरण में फ्रंट लाइन वर्कर्स, जिसमें मेडिकल स्टाफ और पुलिस शामिल है, उनको यह दिया जाएगा। इसके लिए एक सॉफ्टवेयर भी आविष्कार किया जा रहा है कि सब लोग उस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे और फिर उस सॉफ्टवेयर में कहाँ पर टीका मिलेगा और किस तारीख को मिलेगा और आपका सीरियल नंबर क्या है उसको बताया जाएगा। इस विकास के लिए, इस नए आविष्कार के लिए Hindustan Ki Awaz परिवार से सारे वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बधाई। आज के लिए बस इतना ही। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।